Dear friends, welcome in our channel. इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं मध्य प्रदेश में सबसे बड़ा, सबसे छोटा, सबसे ऊंचा, सबसे नीचा, सबसे अधिक तथा सबसे कम क्या है। ये जो टॉपिक है, इस टॉपिक से मध्य प्रदेश की जितनी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होती है उनमें दो से तीन क्वेश्चन हर एक एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसलिए ये टॉपिक हमारे लिए मोस्ट आईएमपी है। तो आइए इसको हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है यहाँ पर, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक लंबे समय तक मुख्यमंत्री रहने वाले व्यक्ति कौन है? तो शिवराज सिंह चौहान जी है और इन्हें हम मामा के नाम से जानते हैं। और इनसे पहले अगर मुख्यमंत्री पूछे जाए तो इनसे पहले कौन थे? तो कमलनाथ जी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश का सबसे बड़ा मानव निर्मित जलाशय कौन सा है? तो इंदिरा सागर जलाशय देश का सबसे बड़ा मानव निर्मित जलाशय है। नेक्स्ट है, बालाघाट के मलाजखंड में एशिया की सबसे बड़ी भूमिगत ताम्र अयस्क खदान का पूजन कब किया गया था? तो मध्य प्रदेश का जो बालाघाट है, इसमें जो मलाजखंड है वहाँ पर सबसे बड़ी भूमिगत ताम्र अयस्क की खदान है और ये जो खदान है वो एशिया की ही एशिया की सबसे बड़ी खदान है। और इसका अगर भूमि पूजन की डेट पूछी जाए तो 12 अप्रैल सन 2015 है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक केले का उत्पादन कहाँ पर किया जाता है? <clears throat> तो मध्य प्रदेश का जो बुरहानपुर जिला है इसमें सबसे अधिक केले का उत्पादन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया का सबसे बड़ा जो पनीर निर्माण संयंत्र है वो कहाँ पर है? तो मध्य प्रदेश के खजुराहो में है। कहाँ पर है? मध्य प्रदेश के खजुराहो में। मध्य प्रदेश का सबसे ऊंचा स्थान कौन सा है? तो धूपगढ़ पहाड़ी है और ये पंचमढ़ी में है। कहाँ पर है ये? पंचमढ़ी में है। नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश का सबसे नीचा स्थान कौन सा है? तो नर्मदा सोन घाटी है। सबसे लंबी नदी कौन सी है मध्य प्रदेश की? तो सबसे लंबी मध्य प्रदेश की जो नदी है वो नर्मदा नदी है। और अगर इसकी आपसे टोटल लंबाई पूछी जाए तो इसकी टोटल लंबाई है 1312 किलोमीटर है, जो कि मध्य प्रदेश, गुजरात और राजस्थान तीनों को मिला के है। जबकि अगर केवल मध्य प्रदेश में ही पूछी जाए नर्मदा नदी की लंबाई तो 1077 किलोमीटर केवल मध्य प्रदेश में इसकी लंबाई है। और ये जो नर्मदा नदी है वो पूर्व से पश्चिम की ओर बहने वाली नदी है। इसके साथ ताप्ती जो नदी है वो भी पूर्व से पश्चिम की ओर बहती है। और नर्मदा और ताप्ती ये दोनों ऐसी नदियां हैं जो कि खंबात की खाड़ी में गिरती है और एस्चुरी का निर्माण करती है। क्या करती है ये? एस्चुरी का निर्माण करती है, यानी कि जहाँ पर ये गिरती है वहाँ पर ऐसे सी शेप में स्ट्रक्चर बनाती है, ठीक है, जिसको हम एस्चुरी कहते हैं। और कहाँ पर गिरती है ये? तो खंबात की खाड़ी में जाके गिरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश का सबसे लंबा पुल किस नदी पर है? तो ये सिंध नदी के ऊपर बना हुआ है। प्रदेश का सबसे लंबा जो पुल है वो सिंध नदी के ऊपर बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवीन परिवर्तनों के बाद प्रदेश से गुजरने वाला सबसे लंबा जो राष्ट्रीय राजमार्ग है वो कौन सा है? तो एन एच फोर्टी सिक्स है। कौन सा है? नेशनल हाईवे फोर्टी सिक्स, यानी कि N H forty six. Next question है, प्रदेश का सबसे गर्म स्थान कौन सा है? तो गंजबासौदा जो स्थान है वो प्रदेश का सबसे गर्म स्थान है। वही अगर आपसे सबसे ठंडा स्थान पूछा जाए तो शिवपुरी है। इसको आप ट्रिक से याद रख सकते हो कि जो शंकर भगवान है उनकी जो इस टाइप से जो हम लिंग बनाते हैं उसके ऊपर दिन भर पानी गिरता रहता है, यानी कि उनको हमेशा ठंडा ठंडा या फिर ठंडा स्थान पसंद है। तो उससे हम याद रख सकते हैं कि सबसे ठंडा जो स्थान है वो कौन सा है? शिवपुरी है। कौन सा है? शिवपुरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान कौन सा है? तो मध्य मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा अगर वर्षा वाला स्थान पूछा जाए तो पंचमढ़ी है। पंचमढ़ी में सबसे ज़्यादा वृक्ष है एक तरह से देखे जाए तो, यानी कि वृक्षों से घिरा हुआ एरिया है ये, और यहाँ पर सबसे अधिक वर्षा होती है। पूरे प्रदेश में सबसे अधिक तो नहीं है यहाँ पर, पर फिर भी यहाँ पर ज़्यादा वृक्ष है, इसलिए यहाँ पर ज़्यादा वर्षा होती रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे कम वर्षा कहाँ पर होती है? तो भिंड में सबसे कम वर्षा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान जो है वो सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है। नेक्स्ट है, सबसे छोटा अगर राष्ट्रीय उद्यान पूछे जाए तो फॉसिल है, और कहाँ पर है ये? तो ये डिंडोरी में है। कहाँ पर है ये? डिंडोरी में। नेक्स्ट है, प्रदेश की सबसे बड़ी मस्जिद कौन सी है? तो ताजुल मस्जिद है और ये भोपाल में स्थित है। कहाँ पर है ये? भोपाल में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन कौन सा है मध्य प्रदेश का? तो इटारसी है। कौन सा है? इटारसी। नेक्स्ट है, प्रदेश की सबसे बड़ी गणपति की प्रतिमा कहाँ पर है? तो ये इंदौर में है और इसे बड़ा गणपति के नाम से जाना जाता है। सबसे मोटी कोयला परत कहाँ पर है? तो सिंगरौली में सबसे मोटी कोयले की परत है और इसे ऊर्जा की राजधानी भी कहा गया है। जो सिंगरौली है इसे ऊर्जा राजधानी भी कहा गया है क्योंकि सबसे ज़्यादा कोयला यहीं पर मिलता है इसलिए। इसके अलावा इसको कोयला राजधानी भी कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे बड़ा भौगोलिक सॉरी भौतिक विभाग कौन सा है? तो मध्य प्रदेश का जो मालवा का पठार है ये सबसे बड़ा भौतिक विभाग है। सबसे बड़ा कोयला भंडार अगर आपसे पूछा जाए तो कोयला भंडार सबसे अधिक जो है वो सोहागपुर में है, जबकि सबसे मोटे अगर कोयले की आपसे परत पूछी जाए तो वो कहाँ पर है? सिंगरौली में है।
प्रदेश का सबसे बड़ा शिवलिंग कहाँ पर है, कौन से मंदिर में है? तो भोजपुर मंदिर में है। सबसे बड़ा प्रदेश का शिवलिंग जो है वो भोजपुर के मंदिर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश का मालवा क्षेत्र किसके लिए प्रसिद्ध है? तो प्रदेश का जो मालवा क्षेत्र है ये गेहूँ के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है, यानी कि गेहूँ का उत्पादन यहाँ पर सर्वाधिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक प्रसार वाला जो समाचार पत्र है मध्य प्रदेश का वो कौन सा है? तो दैनिक भास्कर है। दैनिक भास्कर जो है वो सबसे अधिक प्रसार वाला समाचार पत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का सर्वाधिक कुपोषित जिला कौन सा है? तो श्योपुर जो है वो सबसे अधिक कुपोषित जिला है। वही अगर आपसे सबसे कम कुपोषित जिला पूछा जाए तो वो कौन सा है? भोपाल है। नेक्स्ट है, प्रदेश का सर्वाधिक सघन आबादी वाला जिला कौन सा है? तो सबसे अधिक जो सघन आबादी है वो भोपाल में पाई जाती है। यहाँ पर 855 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर एरिया में रहते हैं। ये 2011 के आंकड़े हैं। अब 2021 के अनुसार तो ये और ज़्यादा हो जाएँगे यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे अधिक जो विरल आबादी है वो कहाँ पर है? तो डिंडोरी में है। डिंडोरी जो जिला है इसमें सबसे कम व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में रहते हैं, यानी कि केवल चौरानवे व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर एरिया में रहते हैं 2011 की जनगणना के अनुसार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक सघन आबादी वाला संभाग कौन सा है? जो जिला है वो भोपाल है और संभाग भी कौन सा है? भोपाल ही है सबसे अधिक सघन आबादी वाला जिला और संभाग दोनों भोपाल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक विरल आबादी वाला अगर संभाग आपसे पूछा जाए तो संभाग जो है वो शहडोल है, जबकि जिला जो है वो डिंडोरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, क्षेत्रफल की दृष्टि से प्रदेश का सबसे बड़ा जो जिला है वो कौन सा है? तो छिंदवाड़ा जिला प्रदेश का सबसे बड़ा जिला है। क्षेत्रफल में सबसे छोटा अगर जिला पूछा जाए तो पहले दतिया था और अब कौन सा है? निवाड़ी है। ये जो जिला है निवाड़ी, ये टीकमगढ़ से अलग होके बना है और इसमें कुल तीन तहसीलें हैं। कितनी तहसीलें हैं? तो तीन तहसीलें हैं इसमें। और ये कब बना है? तो एक अक्टूबर 2018 को ये बना है। क्षेत्रफल में सबसे बड़ा संभाग कौन सा है? तो जबलपुर संभाग सबसे बड़ा संभाग है क्षेत्रफल में अगर पूछा जाए तो। जबकि जनसंख्या में कौन सा संभाग है? तो जनसंख्या में भोपाल संभाग है। नेक्स्ट है, क्षेत्रफल में सबसे छोटा जो संभाग है वो कौन सा है? क्षेत्रफल और अगर विरल आबादी वाला संभाग पूछा जाए तो शहडोल है। दोनों में ही शहडोल का नाम है। यहाँ पर ये वाला क्वेश्चन अपन ने देखा था, सर्वाधिक विरल आबादी वाला जो संभाग है वो शहडोल है और यहाँ पर क्षेत्रफल में अगर सबसे छोटा पूछा जाए तो वो भी शहडोल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि वाला अगर जिला आपसे पूछा जाए तो सबसे अधिक जो जनसंख्या वृद्धि है वो इंदौर जिले में हो रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनसंख्या की दृष्टि से प्रदेश का सबसे बड़ा जिला अगर पूछा जाए तो जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा जो जिला है वो इंदौर है, जबकि क्षेत्रफल के अनुसार कौन सा है? छिंदवाड़ा है। नेक्स्ट है, सबसे कम जनसंख्या वृद्धि वाला जो जिला है वो कौन सा है? तो अनूपपुर है। कौन सा है? अनूपपुर में सबसे कम जनसंख्या की वृद्धि हो रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा जिला कौन सा है? तो निवाड़ी है, और निवाड़ी जो है वो क्षेत्रफल में भी सबसे छोटा है और इसकी जो स्थापना है वो 1 अक्टूबर सन 2018 को की गई है। नेक्स्ट है, जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ी जो तहसील है वो कौन सी है? तो सबसे बड़ी तहसील है इंदौर, जबकि यहाँ पर क्या पूछा था? सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि के अनुसार इंदौर है और जनसंख्या दृष्टि से प्रदेश का सबसे बड़ा जिला भी इंदौर है। यानी कि ये तीनों क्वेश्चन का आंसर क्या है यहाँ पर सेम है, तो ये हमें कंपैरिजन करके यहाँ पर याद रखना है। ऐसे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है, सर्वाधिक अगर आपसे नगरीय जनसंख्या पूछे, यानी कि नगर में निवास करने वाले सबसे अधिक लोग कहाँ पर रहते हैं? तो इंदौर में रहते हैं 2011 की जनगणना के अनुसार। सर्वाधिक ग्रामीण जो जनसंख्या वो कहाँ की है? तो रीवा की है। रीवा में सबसे अधिक लोग गाँव में निवास करते हैं, 2011 की जनगणना के अनुसार है ये आंकड़े भी। नेक्स्ट है, प्रदेश का सर्वाधिक जो लिंगानुपात है वो किस जिले में है? तो बालाघाट जो जिला है उसमें सबसे अधिक लिंगानुपात है। यहाँ पर 1000 पुरुषों पर 1021 महिलाएँ हैं। ठीक है, 1000 पुरुषों पर यहाँ पर 1021 महिलाएँ हैं। ऐसे नेक्स्ट अगर क्वेश्चन हम यहाँ पर देखें, सबसे कम अगर लिंगानुपात पूछा जाए तो भिंड जिले में सबसे कम लिंगानुपात है, कितना है? तो 1000 पुरुषों पर यहाँ पर आठ सौ सैंतीस महिला हैं। कितनी महिला है? 1000 पुरुषों पर आठ सौ सैंतीस, जबकि बालाघाट में कितनी है? 1000 पर 1021। तो सबसे अधिक जो लिंगानुपात है यानी कि सर्वाधिक लिंगानुपात प्रदेश में कहाँ पर है? बालाघाट में, और सबसे कम जो है वो भिंड में है। नेक्स्ट है, चंबल संभाग प्रदेश का सबसे कम लिंगानुपात वाला संभाग है। अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे कम लिंगानुपात वाला संभाग कौन सा है तो चंबल संभाग में सबसे कम लिंगानुपात पाया जाता है। जबकि सबसे अधिक अगर लिंगानुपात पूछा जाए तो जबलपुर जो संभाग है उसमें सबसे अधिक लिंगानुपात है, सबसे कम चंबल में और जबलपुर में सबसे अधिक।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश का सबसे बड़ा नगर कौन सा है? तो इंदौर जो नगर है वो सबसे बड़ा नगर है प्रदेश का और इसे हम मिनी मुंबई भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, सबसे बड़ा वनवृत्त कहाँ पर है? तो खंडवा में सबसे बड़ा वनवृत्त है। सबसे छोटा अगर वनवृत्त पूछा जाए तो ये होशंगाबाद में है, सबसे बड़ा खंडवा में है और सबसे छोटा जो है वो होशंगाबाद में है। नेक्स्ट है, प्रदेश का सर्वाधिक साक्षर जिला कौन सा है? यानी कि कहाँ के लोग सबसे अधिक पढ़े लिखे हैं? तो जबलपुर जो है उस वहाँ के लोग सबसे अधिक पढ़े लिखे हैं, यानी कि जबलपुर जो जिला है वहाँ की साक्षरता दर सबसे अधिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश का सबसे कम साक्षर जिला अगर आपसे पूछा जाए तो वो अलीराजपुर है, यानी कि अलीराजपुर के जो लोग हैं वो कम पढ़े लिखे मिलेंगे आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक अगर पुरुष साक्षरता वाला जिला पूछे, यानी कि सबसे अधिक जो पुरुष है वो कहाँ के पढ़े लिखे हैं, तो इंदौर के हैं। जबकि अगर महिलाएँ पूछी जाए आपसे कि सबसे अधिक महिलाएँ कहाँ के साक्षर है, तो भोपाल की है, जबकि पुरुष कहाँ के हैं, इंदौर के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे कम पुरुष व महिला साक्षरता, यानी कि दोनों के बारे में अगर पूछा जाए पुरुष और महिला, तो ये है अलीराजपुर। अलीराजपुर में सबसे कम पुरुष और महिला साक्षरता दर है। सर्वाधिक जो वन वृक्ष है वह मध्य प्रदेश में किसके पाए जाते हैं? तो सागौन के वन सबसे अधिक मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक पाया जाने वाला वन्य पशु कौन सा है? तो चीतल जो है वो सबसे अधिक पाया जाता है मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे कम सिंचाई वाला जिला कौन सा है? यानी कि सबसे कम सिंचाई कहाँ पर की जाती है? तो डिंडोरी में की जाती है। कहाँ पर की जाती है? डिंडोरी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? तो मध्य प्रदेश की जो सबसे बड़ी जनजाति है वो भील जनजाति है, जबकि अगर आपसे भारत की पूछी जाए तो भारत की जो जनजाति है वो हो जाएगी गोंड, यानी कि गोंड जनजाति भारत में सबसे अधिक पाई जाती है। जबकि मध्य प्रदेश में कौन सी जनजाति पाई जाती है? यानी कि एसटी वर्ग के सबसे अधिक जाति जो है वो भील है। नेक्स्ट है, सर्वाधिक सिनेमा घर वाला शहर कौन सा है? तो इंदौर है। इंदौर में सबसे अधिक सिनेमा घर है। तो ये थे हमारे आज के most IMP questions. I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा and thank you so much for watching this video. Thank you.